हेलो दोस्तों तो आज मैं यहाँ पे zwigato film को explain करने जा रही हूँ। इस फिल्म में एक मिडिल क्लास इंसान को दिखाया गया है जिसकी कोरोना के कारण जॉब चली जाती है। तब वो किस तरह से एक डिलीवरी बॉय बनकर कितने संघर्षों का सामना करता है और अपने परिवार को किस तरह से चलाता है वो इस फिल्म में दिखाया गया है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Movie की शुरुआत में हम देखते हैं कि मानस एक सपना देख रहा होता है जिसमें वो और कई सारे लोग एक गवर्नमेंट ऑफिस में शगुन फॉर्म लेने के लिए भीड़ लगाए होते हैं। फिर उसकी वाइफ की आवाज़ सुनकर उसकी नींद खुल जाती है। अब ये शगुन फॉर्म क्या है ये हमें आगे बताया जाएगा। फिर हमें ये दिखाया जाता है कि मानस एक फैक्ट्री में मैनेजर होता है, पर कोरोना के कारण उसकी जॉब चली जाती है। उसे आठ महीने तक कोई जॉब नहीं मिलती। फिर उसे zwigato कंपनी में फूड डिलीवरी का काम मिलता है। उसे ये काम तो बिल्कुल भी पसंद नहीं था, पर घर खर्चा निकालने के लिए वो इस काम के लिए हाँ कर देता है, क्योंकि घर पर उसके साथ उसकी पत्नी प्रतिमा, दो बच्चे और एक बूढ़ी बीमार माँ भी थी। उसकी पत्नी प्रतिमा भी उसको फाइनेंशियली सपोर्ट करती थी। वो लेडीज़ को मसाज देती और बड़े घरों में साफ सफाई का काम भी किया करती थी। बड़ी कठिनाइयों से वे दोनों अपने घर को चला रहे थे। उसके बाद उसकी बेटी ये कहती है कि अगर आप अपने कस्टमर के साथ सेल्फी लेकर डालोगे तो आपको रेटिंग और भी अच्छी मिलेगी, पर मानस को ये सब पसंद नहीं था। फिर वो अपने काम के लिए निकल जाता है। वो पेट्रोल भराने के लिए एक पेट्रोल पंप पे रुकता है, जहाँ उसे ये पता चलता है कि कल किसी ने खुद को जलाकर मार डाला था, क्योंकि वे अपनी बेरोजगारी से बहुत तंग आ चुका था और उसके पास सुसाइड के अलावा कोई रास्ता नहीं था। दूसरी ओर मानस के कुछ फ्रेंड्स होते हैं जो कि बेरोजगारी और सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट का काम भी किया करते थे, पर मानस ये सारी चीज़ों से दूर अपने काम में ही लगा रहता। उस पर डिलीवरी का प्रेशर इतना रहता कि वो अपनी फैमिली को भी टाइम नहीं दे पाता, क्योंकि जिस तरह का काम वो करता था उस काम में जितनी डिलीवरी, जितनी अच्छी रेटिंग, उस तरह की ही सैलरी मिल पाती थी। अगर किसी ने ख़राब रेटिंग दे दिया तो उसके सैलरी में से कट हो जाता था। फिर प्रतिमा के पास एक पड़ोसी आती है जो उसे एक अमीर फैमिली के बारे में बताती है, जहां उसे मसाज करने के लिए जाने को कहती है, पर प्रतिमा उसे मना कर देती है क्योंकि उसे क्लीनिंग के लिए एक मॉल में जॉब मिल जाती है। फिर उसकी पड़ोसी उसे ये कहती है कि अगर वो जाके वहाँ मसाज करेगी तो वो उसे अच्छा पैसा दिलवा देगी, जिस कारण प्रतिमा हाँ कर देती है। दूसरी ओर मानस फूड डिलीवरी के लिए अपनी बेटी के प्रिंसिपल के घर जाता है और प्रिंसिपल को बताता है कि उसकी बेटी भी उसी स्कूल में उसके बेटे आयुष के साथ पढ़ती है। दूसरी ओर हम ये देखते हैं कि प्रतिमा उस रिच घर में पहुंच जाती है जहां वो एक लेडी को मसाज कर रही होती है। वो रिच लेडी प्रतिमा से उसके पति के बारे में पूछती है। प्रतिमा उसे बताती है कि उसका पति बहुत अच्छा है, वो उसे बहुत प्यार करता है और उसे टाइम भी देता है। ये सुन वो लेडी बहुत उदास हो जाती है क्योंकि उसका पति ना ही उसे टाइम देता था ना ही उसे प्यार करता था। फिर वो लेडी प्रतिमा से उसके हस्बैंड को भी मसाज करने को कहती है, पर वो साफ मना कर देती क्योंकि प्रतिमा अपने हस्बैंड के अलावा किसी दूसरे मर्द को टच भी नहीं की थी।
दूसरी ओर मानस एक शॉप में रुकता है चाय पीने के लिए, जहां उस शॉप का ऑनर उसे ये कहता है कि आज उसका बेटा टिफ़िन लेकर नहीं गया है। अगर वे उसके बेटे के लिए टिफ़िन जाकर देता है तो वे भी उसे उतना ही पे करेगा जितना कि उसकी कंपनी उसे पर डिलीवरी पे करती है। मानस हाँ कर देता है और चला जाता है, जहाँ उसे एक और डिलीवरी बॉय मिलता है जो कि एक मुस्लिम होता है, जिसे डिलीवरी देने के लिए एक मंदिर में जाना होता है, पर वो थोड़ा झिझक रहा था। वो मानस से उस मंदिर में जाकर डिलीवरी करने को कहता है। पहले तो मानस मना कर देता है, फिर वो मान जाता है और इस कारण मानस का एक पार्सल कैंसिल कर दिया जाता है और वो सीधा अपने घर चला जाता है, जहां उसकी बेटी उस पर बहुत नाराज़ होती है, क्योंकि मानस ने प्रिंसिपल से ये कहा था कि उसकी बेटी उसी स्कूल में पढ़ती है और आयुष उसके क्लास में कह देता है कि इसके पापा एक डिलीवरी बॉय हैं। दूसरी ओर प्रतिमा उस मॉल में पहुंच जाती है, जहां उसे ये समझाया जाता है कि उसे नाइट शिफ्ट में जॉब करनी है और उसे जेंट्स टॉयलेट भी क्लीन करना होगा। प्रतिमा को ये सब पसंद तो नहीं आता, पर क्योंकि उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती और उसके हस्बैंड के ऊपर काफ़ी प्रेशर होता, इसलिए वो मान जाती है। दूसरी ओर मानस की कंपनी वालों ने एक सेमिनार ऑर्गेनाइज किया था, जहां पेट्रोल के बढ़ते दामों को देखते हुए उन्होंने एक इलेक्ट्रिक बाइक लॉन्च किया था और उस चमचमाती बाइक का कीमत था अस्सी हज़ार रुपये, पर वहां किसी के पास इतना पैसा नहीं था कि वो उस बाइक को ले सके। तभी मानस के पास एक कॉल आता है, जहां उसे ये बताते हैं कि उसके बेटे रघु को चोट लग जाती है, इसलिए वो उसे वहां से लेकर जाएं। फिर वो रघु के पास पहुंचता है, जो उसे ये बताता है कि वो सीढ़ियों से नीचे गिर गया था, इसलिए उसे चोट लग गई और इसी कारण मानस को कुछ ऑर्डर कैंसिल भी करने होते हैं, पर उसके बाद जो भी ऑर्डर आता है वो वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है और वो अपने बेटे के साथ ही चला जाता है डिलीवरी देने के लिए। अब मानस एक्स्ट्रा अर्निंग के लिए लोगों के साथ सेल्फी लेना भी शुरू कर देता है। इधर रघु एक आइसक्रीम ऑर्डर कर देता है, जिस कारण मानस उस पर बहुत गुस्सा करता है। रघु ये इसलिए करता है क्योंकि वो सोचता है ये ऑर्डर उसके पापा को मिल जाएगा और वो अपने पापा को फाइव रेटिंग दे देगा, पर ये ऑर्डर किसी और को मिल गया था। फिर मानस घर आ जाता है और प्रतिमा उसे नाइट शिफ्ट जॉब के बारे में बताती है, पर मानस उसे जॉब करने के लिए मना कर देता है। मानस को दोबारा उसी शगुन फॉर्म के बारे में सपना आता है और वो ये भी देखता है कि वो इस फॉर्म को नहीं ले पाता। नेक्स्ट मानस अपने फ्रेंड से इस फॉर्म के बारे में पूछता है, जहां ये पता चलता है कि ये एक गवर्नमेंट स्कीम है जिसे भरने पर कोई भी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। फिर उसका फ्रेंड उससे ये कहता है कि उन्होंने इस फॉर्म के बारे में कभी भी नहीं सुना है। फिर मानस वहाँ से चला जाता है। फिर उसे बीस डब्बे पिज़्ज़ा का ऑर्डर आ जाता है और वो उसे डिलीवरी करने पहुंच जाता है, जहां लिफ्ट पर ये लिखा होता है डिलीवरी बॉय नॉट अलाउड. फिर वो सीढ़ियों से ही फ्लैट पर चला जाता है, जहां एक कपल उसे ये कहता है कि उन्होंने गलती से ऑर्डर कर दिया है, उन्हें दो डब्बा ही चाहिए था, उन्होंने गलती से बीस डब्बा ऑर्डर किया है और वे लोग उसे बाकी का डब्बा वापस ले जाने के लिए कहते हैं, पर मानस ऐसा करने से मना कर देता है और पूरा पैसा मांगता है। फिर उस लड़के ने बड़े एटीट्यूड से एक दो डब्बे अपने बच्चों के लिए ले जाने के लिए कहता है, पर मानस को ये भी पसंद नहीं आता और वो मना कर देता है, वहाँ से निकल जाता है।
ये देख उस लड़के को बहुत गुस्सा आता और वो मानस को बैड रेटिंग दे देता है और इस कारण उसकी रेटिंग बहुत डाउन हो जाती है, जिस कारण उसे फ़ाइन भरना पड़ता है। उसके बाद उसके फ्रेंड हसन का फ़ोन आता है, जो उसे पैम्पलेट लाने के लिए कहता है, जहां उसे ये पता चलता है कि गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट करने के कारण पुलिस हसन को ढूंढ रहे हैं। मानस पैम्पलेट लेकर हसन के पास पहुंच जाता है, जहां एक लीडर भाषण दे रहे होते हैं। कुछ देर वहां रुककर मानस अपने घर आ जाता है और वो प्रतिमा से गांव चलने के लिए कहता है, क्योंकि वो अपनी जॉब से परेशान हो गया था और यहाँ पर इतने कम पैसे में घर भी चलाना मुश्किल था। फिर मानस के पास एक मैसेज आता है कि उसका आईडी ब्लॉक कर दिया गया है, क्योंकि फ्लैट वाले लड़के ने कंप्लेन किया था कि मानस ड्रिंक करके उसके घर डिलीवरी देने आया था, जिस कारण मानस को बहुत गुस्सा आता है और वो बहुत परेशान हो जाता है, पर वो इस बारे में घर पर किसी को भी नहीं बताता। पर नेक्स्ट डे प्रतिमा उसके फ़ोन में देख लेती है कि उसका आईडी ब्लॉक कर दिया गया है। उसके बाद मानस कंस्ट्रक्शन साइट पर सुपरवाइज़र के जॉब के लिए जाता है, पर वहाँ के ठेकेदार उससे लेबर की तरह काम करवाते हैं। इधर प्रतिमा एक अमीर घर में मसाज करने के लिए जाती है, जहां वो लड़की उसे मना कर देती है, क्योंकि उसे प्रोफेशनल मसाज करने वाली चाहिए थी और वो किसी भी लेडी से मसाज नहीं ले सकती। प्रतिमा बहुत उदास हो जाती है और वहाँ से चली आती है। फिर मानस zwigato ऑफिस में जाता है अपने आईडी को अनब्लॉक करवाने के लिए, पर वहाँ की मैनेजर उसकी एक बात नहीं सुनती और उसे बहुत ज़्यादा काम करने के लिए कहती है ताकि वो पाँच स्टार रेटिंग ला सके। गुस्से में मानस उस जॉब को छोड़ देता है और वहाँ से चला आता है। रास्ते में वो एक साइबर कैफ़े में रुकता है और वहाँ पर शगुन फॉर्म के बारे में पूछता है। वहाँ के लोग उसे बताते हैं कि इस तरह का कोई फॉर्म है ही नहीं और वैसे भी ये तो मानस का सिर्फ एक सपना ही था। अब मानस और भी उदास हो जाता है। फिर प्रतिमा उसे एक वॉइस मैसेज करती है कि वो मॉल में जॉब करने के लिए जा रही है, क्योंकि वो उसे इस तरह से उदास नहीं देख सकती। फिर मानस घर आ जाता है और अपनी बेटी के साथ घर का कुछ काम करता है और उसे सो जाने के लिए कहता है, पर मानस को नींद नहीं आती और वो रात को 12 बजे प्रतिमा के पास मॉल में पहुंच जाता है। मॉल में प्रतिमा पूरा काम कर लेती है और इधर मानस को देखकर वो थोड़ा डर भी जाती है। फिर मानस उसे लेकर रेलवे ट्रैक के पास आ जाता है और बाइक पर बैठाकर ट्रेन के साथ अपनी बाइक को दौड़ाना शुरू कर देता है, जिसे प्रतिमा भी बहुत इंजॉय कर रही होती है, क्योंकि प्रतिमा को इस तरह से मानस के साथ घूमना बहुत पसंद था। और इस तरह से इन दोनों ने अपनी ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों में बड़ी खुशी को ढूंढ लेते हैं और अपने घर आ जाते हैं और मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। इस फिल्म में डिलीवरी बॉय के संघर्षों को बहुत अच्छे से दिखाया है और Kapil Sharma इस रोल को बहुत अच्छे से निभाया है। मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 7.9। आपको इस फिल्म का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Bye bye.